हेलो दोस्तों, स्वागत है आज के हमारी वीडियो पर। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि गेंदे का पौधा, जैसे हम लोग गेंदे के लिए बताएँगे, जैसे कि आप यदि घर में गार्डनिंग करते हो या बहुत तरह के पौधे लगाते हो अपने बागान में, तो उनकी क्या होता है कि पत्तियाँ सूख कर वो पौधे से अलग हो जाती है और वो सूख जाती है और उसे हम लोग झाड़ कर फेंक देते हैं, जैसे झाड़ू लगाकर हम लोग सफाया कर देते हैं। पर दोस्तों ये गलती आप भूल कर भी ना करें, क्योंकि यदि ये गलती आप करते हैं तो फिर पौधे लगाने में आपको बहुत ही दिक्कत हो जाएगी। क्योंकि ये खरपतवार जैसे हमारे घर में मिट्टी बहुत जगह ऐसा होता है कि जहाँ मिट्टी नहीं पाया जाता है, पर दोस्तों हमारे देशों में, हमारे क्षेत्रों में बहुत ही मिट्टी पाया जाता है। लेकिन कई तरह की मिट्टियाँ, कई मिट्टी में हम लोग पौधे लगाते हैं तो उस मिट्टी में विकास नहीं होती है, किसी मिट्टी में पौधे नहीं होती है। हर जगह का अपना अपना मतलब कि मिट्टी का जो फंगी रहता है वो हम लोग अपना देश में किस तरह से समझते हैं, उस तरह से ये फंगीसाइड की जैसे मिट्टी भी अलग-अलग देशों में अलग-अलग नाम से अलग-अलग मतलब कि पुकारा जाता है। पर दोस्तों ये हमारे जो देख रहे हो, मैंने इस तरह से पॉट में, गेंदे का पॉट में मैंने मिट्टी डालकर पौधे उगाई हूँ। पर दोस्तों आज हम आपको खरपतवार जैसे हम आपको दिखाते हैं कि इस तरह से ये पौधे जो हैं ये हमारे खरपतवार है, इसको हम लोग बोलते हैं खरपतवार। ये बहुत ही सुंदर और बहुत ही अच्छे हैं, ये पौधे का रान बान का काम करती है। इस तरह से आपके कूड़े कचड़े जैसे हम लोग इस तरह से जमे कर देते हैं, हम लोग झाड़ कर इसको उठा लेते हैं। ये कचड़ा में आप पौधे कैसे उगाओगे दोस्तों? हम लोग तो बहुत तरह से पौधे उगाते हैं, कटिंग से उगाते हैं, हम लोग मिट्टी से उगाते हैं, कंपोस्ट खाद डालकर उगाते हैं। पर आज हम आपको इस तरह से खाद से पौधे लगाकर दिखाती हूँ कि किस तरह से लगाओगे, क्योंकि आप तो पौधे लगाते हो उसमें कई तरह के खाद डालते हो, पर इसमें आपको किसी तरह का खाद नहीं डालना होगा, क्योंकि ये एक नंबर का खाद, खरपतवार का खाद बहुत ही बेस्ट और बहुत ही तंदुरुस्त पौधे के लिए ये विकास करती है। तो मैं आपको लगाकर दिखाती हूँ। इस तरह से खरपतवार आपको घर में आप इकट्ठे कर सकते हैं, बहुत सारे पौधे लगा सकते हो। इससे क्या होगा, ये भगवान का दिया हुआ वरदान है, ये पौधे विकास किया हुआ जो पत्ते हैं वो एक नंबर ओरिजिनल खाद तैयार होता है। तो मैं आपको आज लगाकर दिखाती हूँ कि गेंदे के पौधा किस तरह से आप लगाओगे। तो चलिए देखिए, ये हमारे इस तरह का मैंने एक प्लास्टिक का एक कवर लिया है। जैसे आप घर पे किसी तरह का प्लास्टिक, जैसे हार्ड प्लास्टिक होता है, आटे की बोरी हो, वो लगेज होता है, आटा जैसे मंगाते हैं, उस तरह का ये कवर होती है। पर दोस्तों ये हमारे देखिए, ये हमारे सेवई का बढ़िया वाला ये कैरी बैग है। अब इसमें क्या करना है आपको, सबसे पहली बात है कि आप इसको कट कर ले। ऊपर के हिस्से को यहाँ से मैंने कट कर लिया है और इसकी निचले भाग में इस तरह से आप छिद्र बना दे, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ इस तरह से ये साइड और ये साइड, ताकि यहाँ से पानी निकल कर वो बाहर आ सके। दोस्तों मैंने आपने तो हर तरह का पौधा हर मिट्टी में लगाया होगा, पर इस तरह का पौधा आप घर पे लगा कर देखो कि किस तरह से लगाया जाता है। पर आज हम आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना है, इस तरह से हम खरपतवार ले लिए हैं। अब इसमें आपको क्या करनी है कि ये हमारी मिट्टी, थोड़ा सा मिट्टी मिक्स करना बहुत ही ज़रूरी हो जाती है। अगर इसमें सपोर्ट नहीं डालोगे मिट्टी तो क्या होगा कि ये पत्ते आप, ये पत्ती विकास नहीं करेंगे। ये मिट्टी के द्वारा जैसे हम लोग किसी तरह का जैसे आटा गूंदते हैं तो पानी डालते हैं तब मेरा आटा चिपचिपा होता है, उस तरह से इस मिट्टी में, इस मतलब कि इस खर पतवार में हम थोड़ा सा मिट्टी का सपोर्ट यदि डालते हैं तो ये मिट ये खर पतवार बहुत ही बढ़िया और बहुत ही सुंदर और बेस्ट होगी। दोस्तों तो दोस्तों देखिए, ये हम आपको दिखा रहे हैं अपने वीडियो पर कि इस तरह से आप प्लास्टिक का बॉटल में आप देखिए इनके नीचे किस तरह से जड़ निकले हुए हैं। यहाँ देखिए इस पर केचुए भी लगे हुए हैं। पर दोस्तों इसको कटिंग कर आप लगा सकते हो, ये पौधे बहुत ही सुंदर लगेंगे और खूबसूरत लगेंगे देखने में। आप देख सकते हो कि मैंने किस तरह से बॉटल में भी एक पौधा लगाई हूँ। तो अब आपको क्या करना है कि जैसे इस कैरी बैग ले लिया है आपने, तो इस कैरी बैग में अब इस पत्ती को क्या करना है, इसमें डालनी है, इस तरह से डाल दें। दोस्तों आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो मेरी वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब, क्योंकि इस तरह से इस कैरी बैग में देखिए मैंने इस तरह से खरपतवार डाल दे रही हूँ। अब आपको क्या करना है कि ये पौधे को कबाड़ कर लगा देना है। जैसे मैं इसको, जैसे कि देखिए इस तरह से मैं आपको कबाड़ दिया है। अब इनकी जड़ देखिए, इनकी जड़, इनकी मुलाएँ, दोस्तों आप मेरी वीडियो देख रहे होगे तभी आप समझ पाओगे। इसको मैं लगा देती हूँ क्योंकि ये मैं कटिंग द्वारा लगाई हूँ, पर ये पौधे बहुत ही बड़े और बहुत ही खूबसूरत तैयार हुए हैं। तो इसको क्या करना है, इस तरह से आप कुछ अंदर तक इसको दबाकर लगा दें। ये देखिए ये हमारी इसमें लगा दिया है। अब इसको क्या करना है, कंप्लीट इस खात खर पतवार जैसे हम लोग बेकार समझकर फेंक देते हैं, तो आप इसको बिल्कुल भी ना फेंकें। ये खर खत पतवार की मदद से आप पौधे ग्रोथ दिला सकते हो, पौधे लगा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया और अच्छे पौधे लगेंगे दोस्तों। तो देखिए इस तरह से मैं सारे इसमें भर दिया है। अब देखिए, अब इसको क्या करना है, आपको थोड़ा खाली छोड़ना है। देखिए ये हमारे पूरे लगकर तैयार हो गए हैं। अब इसमें आपको क्या करना है, आप तो सारा पौधा लगा दिए, इसमें कबाड़ कर मैं लगा दिया है। अब इसको देखिए, इसको क्या करना है, ये हमारे गंडे है, गोबर की गंडे है। अब इस गंडे को इसमें डाल देना है, क्योंकि ये भी एक तरह का खाद है। इस तरह से हम इसको लेयर बिछा देते हैं। ये देखिए, ये क्या होगा, ये धीरे धीरे सड़न होगी, धीरे धीरे सड़ते सड़ते ये एक तरह का खाद पदार्थ तैयार होगी। दोस्तों, इस तरह से पौधा लगाना सीखो, बहुत ही आसान हो जाएगी। आपके गांव में, आपके देशों में यदि मिट्टी नहीं मिलते हैं तो आप इस खर पतवार से पौधे बहुत ही अच्छी तरह से लगा सकते हो। ये लगाने का तो दोस्तों देखा मैंने किस तरह से आपको कैरी बैग में ये पौधे लगाकर, ये गेंदे का प्लांट लगाकर आपको तैयार किया है। पर दोस्तों आप इसको लगा दिए हैं, लेकिन आपको क्या करना है, जब ये पौधे 10 से 15 दिन हो जाते हैं तो आप यहाँ से कट कर देना है। इसको कट करिएगा तो ये छोटे-छोटे जो कलियाँ हैं ये बहुत ही घना और बहुत ही खूबसूरत तैयार होगी। तो आपको इस तरह से कैरी बैग को बेकार समझ के बिल्कुल ना फेंके, क्योंकि इसमें पौधे लगाते हैं तो बहुत ही बढ़िया इसका रिस्पॉन्स आती है। और इसमें आप ये ना टूटेगी ना फूटेगी, ये सालों साल आपके प्लास्टिक का जो कैरी बैग है ये चलेगी। और ये बहुत ही बेहतरीन तरीका है इसको इस तरह से लगाने का। तो दोस्तों आप इस तरह का जानकारी आपको कैसा लगा? यदि अच्छा लगा तो मेरी वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को करना सब्सक्राइब। दोस्तों बाय बाय।